नमस्ते, Cook With Neelam चैनल में आपका स्वागत है। आज हम चॉकलेट ऑरेंज केक बनाएंगे। तो आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। डेढ़ कप मैदा, एक कप पाउडर शुगर, एक कप दूध, आधा कप ऑयल, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच वनीला एसेंस, आधा चम्मच baking soda, one fourth cup cocoa powder, एक चम्मच ऑरेंज जेस्ट। सबसे पहले हम केक टिन को ग्रीस करेंगे। बटर पेपर लगाएंगे। ऊपर से भी ग्रीस करेंगे। थोड़ी मैदा डालेंगे और इसे चारों तरफ घुमाएंगे। और एक्स्ट्रा मैदा को हटा देंगे। अब हम मैदा छानेंगे, साथ में कोको पाउडर, बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर भी छान लेंगे। केक को बेक करने के लिए हम पैन को मीडियम गैस पर गर्म होने के लिए रख देंगे। पैन को हम पाँच मिनट के लिए गर्म करेंगे। अब भगोने में पाउडर शुगर डालेंगे, ऑयल डालेंगे और दोनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब दूध डालेंगे, दूध को भी अच्छी तरह मिला लेंगे। वनीला एसेंस डालेंगे। अब हम मैदे का मिश्रण डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। अब हम बाकी का मैदे का मिश्रण डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। और ज़रूरत के अनुसार दूध डालेंगे। अच्छी तरह मिलाते जाएंगे।
अब ऑरेंज जेस्ट डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। हमारा बैटर तैयार है, इसे केक टिन में डालेंगे। टैप करेंगे। हमारा पैन भी गर्म हो गया है। अब केक टिन को पैन में रखेंगे और धीमी आंच पर इसे 35 से 40 मिनट के लिए बेक करेंगे। 40 मिनट हो गए हैं। अब हम केक चेक करेंगे। हमारा केक तैयार है, इसे ठंडा होने देंगे। दो कप चॉकलेट, एक चम्मच मक्खन और एक कप क्रीम से हम गनाश बनाएंगे। क्रीम को गर्म करके हम चॉकलेट पर डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसे डबल बॉयलर पर रखेंगे और चलाएंगे। एक चम्मच मक्खन डालेंगे। हमारा गनाश तैयार है। अब इसे ठंडा होने देंगे और थोड़ी देर फ्रिज में रखेंगे। हमारा केक भी ठंडा हो गया है। इसे केक टिन से बाहर निकालेंगे। बटर पेपर हटाएंगे। अब केक को बीच से काट लेंगे। वन फोर्थ कप ऑरेंज जूस में दो तीन चम्मच पाउडर शुगर मिलाएंगे। हमने गनाश को भी फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। इसे पाइपिंग बैग में भरेंगे। अब केक पर ऑरेंज जूस डालेंगे। अच्छी तरह पूरे केक पर फैलाएंगे। अब गनाश लगाएंगे। नाइफ से सारे में फैला लेंगे। अब केक का दूसरा पीस रखेंगे। ऊपर भी ऑरेंज जूस डालेंगे।
अब गनाश लगाएंगे। साइड में भी लगाएंगे और नाइफ से प्लेन करेंगे। हमने पूरे केक पर गनाश लगा लिया है। अब आधा कप चॉकलेट में आधा कप क्रीम मिलाएंगे। क्रीम को अच्छी तरह गर्म करके मिलाएंगे और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। और पतला गनाश बनाएंगे। अब गनाश को केक पर डालेंगे और नाइफ से सारे में फैला लेंगे। साइडों में भी अच्छी तरह लगाएंगे। अब केक को थोड़ी देर फ्रिज में रखेंगे। अब वाइट चॉकलेट में ऑरेंज कलर मिलाएंगे। इसे पाइपिंग बैग में भरेंगे। अब बटर पेपर पर चॉकलेट फेदर बनाएंगे। हम चॉकलेट फेदर ब्रश की सहायता से बनाएंगे। और इन्हें थोड़ी देर फ्रिज में रखेंगे। अब हम चॉकलेट लीफ बनाएंगे। आउटलाइन हम डार्क चॉकलेट से बनाएंगे। अब वाइट चॉकलेट में येलो जेल कलर मिलाएंगे।
अब मेल्टेड चॉकलेट से ऑरेंज कलर की लीफ बनाएंगे। और येलो कलर की लीफ बनाएंगे। अब इन्हें 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। अब हम चॉकलेट रोल बनाएंगे। बटर पेपर पर चॉकलेट से लाइन बनाएंगे। हम बटर पेपर के 1/4 हिस्से में लाइनें बनाएंगे। बीच से कट लगाएंगे और इसे फोल्ड करेंगे। और 5 मिनट के लिए फ्रीजर में रखेंगे। हमारी चॉकलेट लीफ सेट हो गई हैं। इन्हें प्लेट में रखेंगे। चॉकलेट फेदर को भी प्लेट में रखेंगे। चॉकलेट रोल को भी बटर पेपर से निकालेंगे। अब केक के साइड में चॉकलेट फेदर लगाएंगे। बीच में चॉकलेट रोल रखेंगे। अब चॉकलेट लीफ लगाएंगे। और ऑरेंज स्लाइस से सजाएंगे। हमारा Chocolate Orange Cake बनके तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe कीजिए और नई रेसिपी के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाइए।